हाँ नजीब इसलाम अलेकुम यह जो मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ कि यह जो आज डोड़ा में यह कुछ वीडियो वाइरल हुई हैं जो कुछ गंदी वीडियो हैं लड़कियों और लड़कों की और उनके बारे में कुछ टार्गेट यानि नाम लेकर बताया ज क्या रहा है कि यह फलानी लड़की है यह फलानी लड़का है यह डोड़ा के लड़के लड़कियां हैं तो इसके बारे में हालें कि आपने हमने वह सब कुछ देखा काफी उनमें गैराई से हमने देखा कि बच्चे और बच्चा का आएं कि यह और हमने पाया कि यह देना चाहते हैं बहुत अच्छी बात बोलिया आपने परसुई मैंने दिया था एक चीज यह कि इन चीजों का प्रहेज करो इसमें एक चीजा यह बड़ी बात कि यह इसमें बोला कि डोड़ा की लड़की पूड़ा का लड़का ठीक और पांच वीडियो हमने देखी पांच मैं से न कोई लोड़ा का लड़का है न कोई भोड़ा की लड़की है नम्बर वन हाँ हम तो खुले हम भी अपने बच्चों वाले हैं हमारी वी बज्चे हैं हम भी चाहते हैं कि पूझे इसी चीज नहीं चीज नहीं हैं जिससे और गल्त अफ़रह ओजे हुए ए友से पहला बहुत नेक बच्ची, लड़का, क्या पता लड़के गोरंजिश को की सिखजाद या लड़की गोरंजिश को की सिखजाद, तो उनका नाम ले लिया, लड़का नहीं है, बिलकुल नहीं है, लोड़ा का है, नहीं है नहीं है नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, मैं यह चाहता हूँ कि आलात अला इनको बचाए हमें हर किसी हिंदु मुस्लमान सिकिसाई जो भी लड़की ओ लड़का ओ वो हमारा बच्चा है हमारी बेटी है हमारा यह हम यह चाहते है कि यहां पर अमर रहे अच्छा सुपूर रहे और अच्छे यह रहे सिर्फ इस गलत ज में कान पकते रहें वो लड़की वो लड़का अब मैं नाम नहीं लेसे ना हूं लेकिन मैं यह चीज शोर बोलूगा एक सो दस परसंद बोलूगा ना पीचारी लड़की है डोडाकी ना आप लड़के को बदनाम करो क्योंकि यह दोनु बेकुसूर है और आप यह चीज यह कहना चाहता हूं कि एक जमाने में आप ने एक बहुत अच्छा कदम उठाया था तो जिसके जिस पर यहां की डोडा की अधिनिस्टेटिव भी आप वो भी यानि आपको इस पर यानि वो खुश थी कि डोडा में कोई तो है जो यह बुराईयों को रोकना चाहता है उनक लेकिन उस ताइम में हमने देखा कि आप और आपकी टीम के ओपर डोडा के ही लोगों ने वो दूर तक बहुत दूर तक यह कंपलेंट पहुचा ही कि भई यहां पर यह भुछा कर दिये थाना खोला है थाने के नीचे थाना खोला है वहाँ पर आपकाएयर से एल आफिस हो करता था उस ताइम में वहां से एक्शन हुआ करते थे तो काफी असर पड़ा था बचों और बचों पर काफी एक डर डरना की डरने वाला मसला नहीं था कि डर रही थे वो लेकिन अच्छा मेसेज गया था काफी कंट्रोल हुआ था लेकिन आप ये बताएं कि उस ताइम फिर आपके उपर और आपके दोस्तों के उपर एफायर लाज हो गए वो केस चल चलाए उनके उपर डियाई जी से बात हो गई यहां से डियाई जी हों को कहीं को किसको आफिसरों को कंप्लेंट की गई लेकिन करने वाले जो थे आपको पता है फिर बाद में आपने पता किया थ तो वो पता चला था अपको कि डोटा के लोग ठेक उनको आप क्या मेसेज देना चाहते हैं किBlue या तो वो वो रायो को रोके कि तो या तो या किसी और को जो रोकता है कुछ उसको रोकने दे उसका भूसला औजाई करे आप इसके बारे में क्या तो कि अगर उनको हमारा जो आशी तर हमने किया हमने हर किसी बेटी पो अपनी बेटी समझ कि रोका वूट अच्छी हम ने एगा कि अगर रास्ते मैं डोड़ा एच चोटी एगा है यह लड़का और लड़की बात भी करें हम बोलते हैं कि नहीं करो ग़ार में जा कि करो घर में ब यहां पर परदा है और यहां पर बहुत अच्छा परदा है चाहे हो हिन्दु हो मुस्ल्मwn हो यहां पर बड़ा अच्छा भी निजाम होते थे मुझे लगता है कि अगर उनको लगता है कि हम गलत करते हैं तो वहीं सुधारे ना वहीं ठीक करें ना लोग उनको वहीं ठीक करें उनको वहीं हमारी बच्चों को ठीक करें वह आई हमारे बच्चों को ठीक करें लेकिन हुद्पाग सब्सक्राइब हमने बोलाए कि अगर आपको कहीं दिखता है गलत है तो उस चीज को रोको अगर रोक reinforce नहीं सकते हो उसको बोलो यह नहीं करो अगर वो भी diffuse को सकते हो उस्ते नंबरत करो तो इसका मदब हमारा दिल इतना मुर्दर हो गया है कि हम किसी को भी नहीं सकते चांक हो गड़त हैं यह जी जो भोल नहीं है की नहीं है नंबर वान हमने पूरी अच्छी तरह यह चेक किया इसको ना डोटा की रड़की है ना डोटा का लड़का है यह पूरे पले बादो जो यह दुश्मन कुछ लोग लगे होए इनके बीचे कि नहीं डोटा में वाइरल हुई हमने चान पिंग करके ना डोटा की सब को अपने बच्चों की तरह देखो वो बच्ची हमारी है वो बच्चा हमारा है हमारा बाई है हमारा बेटा है हमारी बेटी है हमारी बैटी है हमारी बैन है सब कुछ है इसलिए इन चीज़ों से बच्चों और खामा खामे किसी को बढ़नाम मत करो खुदा भी शुक्रि